नमस्कार में हूँ प्रिया चली जानते बिहार की 25 बड़ी खबरों को शृंखला की जरिए बिहार ने एक बार फिर रचा इतिहास बिहार मेरा विवार को आयोजित होए शृंखला ने पिछले दो बार आयोजित किये गए शृंखला उंका रिकार्ड तोड़ दिया है सरकारी आकडों की माने तो इस बार आयोजित होने वाले इस श्रिंखला की लंबाई लगभग 18,344 किलोमीटर रही जिसमें लगभग 5,16,171,389 लोगों ने हिस्सा लिया वहीं दूसरे सान पर समस्तिपूर तो तीसरे नमर पर मुजफर पूर रहा अपनी सुरक्षा का ध्यान रख सके इतना ही नहीं उन्होंने आधे दिन की ड्राइविंग ट्रेणिंग में 300 रुपे का मानन दे का प्रावधान भी किया है असल में बारिश का असर पढ़ रहा है अपकिसानों की खेती पर ठन के मौसम में बारिश का सीधा असर अप किसानों की खेती पर देखने को मिल रहा है। इस बे मौसम बरसाथ से सीधे तोर पर उतपादकता प्रभावित हो रही है। इतना ही नहीं। भागलपुर का तो ऐसा हाल है कि वहां की किसान एक साथ बाड़ और सुखार दोनों की सम समस्याइं जहेल रहे हैं। बारिश के कारण सरकारद्वारा निर्धारित लक्षे के अनुरूप भी फसलों का उतपादन नहीं हो रहा है। बारिश की समस्या के अलावा किसानों की जागरुपता का भी अभाव खेती को सही धंग से नहीं हो पाने का मुख्य कारण बना हवा का रुख अचानक बदलने से रात धलते धलते एक बार फिर से मौसम में ठनकासर बढ़ने लगा है। सोमवार रात से ही मौसम में लगभग 4 डिगरी तक की गिरावट देखने को मिल रही है। इतना ही नहीं मौसम विभाग की माने तो आने वाले दो तिन दिनों तक कुछ जिलों में बारिश होने की भी संभावनाय जताए गई है। मौसम विभाग की माने तो अचानक से मौसम में इस बदले रुक का कारण पशिम बंगाल के सक्रिय चक्रवात का उत्तर पूर्वी और दक्षिन पूर्व बिहार में शिफ्ट होना है। खबरों की माने तो खास कतरणी का एक नए धंक से अविश्कार किया है। जिससे की पौधे की लंबाई छोटी की जा सकेगी, पानी की खपत भी कम होगी और कम लागत में ही उत्पादक्ता अधिक किया जा सकेगा। इस नए कतरणी से मातर 135 दिन में धान की फसल तयार हो जाएगी जो की पहले अनावरन मुझफरपुर में आयोजी तीन दिवसीय उननिस स्वी बिहार सब जूनियर बालिका कबटी प्रतियोगिता का आयोजन 22 जनवरी से किया जाएगा जहां पर कुल मिलाकर 38 जिलो की टीम इसमें हिसा लेगी वहीं आयोजन से ठीक पहले मिठनपुरा स्थित होटेल क सब्गार में इस प्रतियोगिता में मिलने वाली ट्रॉफी का अनावरन किया अपकी जानकारी के लिए आपको बताते इस खे़समारो में मिलने वाली इस ट्रॉफीक अनावरन भाजपा人 धिलाधियक शुंजन कुमार चदियुन नेता चंदन कुमार भासकर, गारगी शिव में यहां पर स्थापित किया गया था इस जैप्रकाश पार्क को कई नामों से जाना जाता है कुछ स्थानिय लोग इसे चुरिया घर के नाम से जानते हैं लगबग साड़े पांच एकर में फैले इस पार्क में परेटकों के बैठने के लिए पथर की सीट लगी है जहां शाम ढलते ढलते लोगों का आना जाना शुरू हो जाता है अब आई जानते हैं बिहार की जानिमानी हस्ती के बारे में आज हम बात करेंगे दश्रत मांजी की दश्रत मांजी ऐसा नाम है जिने लोग उनके काम के लिए जानते हैं दमांटिन मैन के नाम से प्रचलित मांजी का ज कर सरक बना दिया था जिसके बाद से लोगों ने उनकी इस बहादुरी के लिए मांटेन मान का टैक भी दिया इतना ही नहीं मांजी को उनकी इस उपलब्धी के लिए साल 2006 में भारत रत्म से भी नवाजा जा चुका है वह मांजी के जीवनी पर एक फिल्म भी बनाई जा चुक आपको बता दे अपनी मांग को लेकर डटी साधवी पदमावती का घरेलू नाम सानिया कुमारी है जिसने अपनी प्रारंभिक सिक्षा नालंदा जिले के ही बिंद में की थी मही साल 2018 में नालंदा की रहने वाली सानिया ने साधवी बनने का फैस्ता लिया था तब से वो ग भारतिय टीम पांच माचों की T20 सीरीज पर फिर तीन वंडे माचों की सीरीज और दो टेस्ट चैंपियंशिप के माच खेलेगी आपको बता दे कि 24 जनवरी भारतिये समय नुसार दो पहर 12 बजे से भारत और न्यूजिलांड के बीच पहला T20 खेला जाएगा NCC Candidates के वार्शी प्रसिक्शन की हुई शुरुआत पटना समयत कई जिलों में श्रिंखला के सफलता पूर्वक समापन के बाद अब नालंदा के राज बिहारी हाई स्कूल में NCC Candidates का प्रसिक्शन शिवर का शुभारम कर दिया गया है जिसकी शुरुआत नालंदा के कौ Commandants और Commanding Officer Colonel Arvind Rana ने किया है इतना ही नहीं सांसत कौशलेंद कुमार ने तो इस शिवर में शामिल होने आए सभी Candidates का श्रिंखला में शामिल होने का धन्यवाद भी दिया है सहाएक आशुलिपिक के लिए RDD ने निकाली रिक्तिया Rural Development Department यानी की RDD ने Assistant और आशुलिपिक यानी की Stenographers के लिए 42 पदों पर रिक्तिया निकाली है इन पदों के लिए योग्यों मिद्वार के अगर हम बात करें तो केवल सेवा निर्वित अभेर्थी को ही इन आवेदनों के लिए प्राच्मिक्ता दी जाएगी वही इन पदों के लिए अगर हम साक्षनी क्योगिता की बात करें तो इन दोनों ही आवेदनों के लिए अभियर्थी किसी भी सरकारी नौकरी से सेवा नर्वित होना चाहिए और साथ ही 65 साल की उम्र के अंदर होना चाहिए इच्छो कभियर्थी rdd.bih.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं और साथ ही इन पदों से जोड़ी तमाम जानकारी आप नीचे डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दिये गे लिंक पर जाकर ले सकते हैं सोन पर बन रहे 6 लेन पुल पर जल्द ही दोड़ने लगेंगी गाडिया पटना भोजपूर और सारन बासियों के लिए खुश खबरी लगवग दो साल से पुल पर लगए है जाम की समस्या से जूझ रहे है आम नागरिकों को अब इससे रहत मिलने की उमीद जताई जा रही है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे इस पुल के RHS में 37 स्पैन है जिसमें से 30 का काम पूरा हो चुका है बचे 7 का काम भी जल्दी पूरा हो जाएगा महीं खबरों की माने तो इस पुल के निर्मान में लग रहे समय का कारण इस पुल के बार-बार डिजाइन में होरे परिक्षा निर्देश जारी कर दिये हैं जिसके तहट 28 तारीक को होने वाली यह परिक्षा दो पालियों में ली जाएगी इसकी शुरुआत सुबह 10 बजे से 12 बजे तक होगी वहीं दूसरी पाली इस परिक्षा को दो पहर 2 बजे से 4 बजे तक लिया जाएगा इतना ही नह परिक्षा पर चर्चा कारिक्रम में बिहार के 70 में से 64 चात्र ही हुए शामिल प्रधानमंदी नरेंद्र मोदी ने दिली में आयुजित परिक्षा पर चर्चा कारिक्रम का संबोधन किया जहां उन्होंने सभी छात्रों से कई सारी बाचीत की इतना ही नहीं उन्होंने चात्रों को खासकर उन चात्रों को जिने इस बार बोड की परीक्षा में बैठना है साथ ही जिन चात्रों को प्रवेश परीक्षा देना है उन्हें तनावभगत होकर परीक्षा में सम्मिलित होने का नसीहत दी साथी साथ प्रधानमंती नरेंदर मोदी ने इस दोरान छात्रों द्वारा पूछी जारे सवालों का भी जवाब दिया आपको बता दे परिक्षा पर चर्चा कारिक्रम में सम्मेलित होने के लिए बिहार के लगभग 70 छात्रों का चैन किया गया था अगर केवर 64 छात्र ही कारिक्रम का हिसा बन पाए CBSC का दसवी और बारहवी का अड्मिट कार्ट हुआ जारी केंद्रियमाधमिक बोर्ड ने दसवी और बारहवी परिक्षा का अड्मिट कार्ट जारी कर दिया गया है जिसे अब आने वाले 2-3 दिनों में डाउनलोड कर स्कूल प्रसाशन द्वारा छात्रों को मुहया करवा दिया जाएगा ग्याथो स्कूल के प्रचारे के हस्ताक्षर के बिना किसी भी छात्र का अड्मिट कार्ट मानने नहीं होगा जिसकी जानकारी CBSC ने पहले ही सभी स्कूल को दे दी है आपकी जानकारी के लिए आपको पता दे CBSC की दस्वी और बारहवी की परिक्षा फरवरी के दूश्रे सप्ता में शुरू होने वाली है सामने आई दरोगा बहाली परिक्षा के 216 आवेदन रद होने की बज़े है भीहार पुलिस में दरोगा और सोर्जन पदों पर होने वाली परिक्षा में 276 आवेदनों को रद कर दिया गया है जिसकी जानकारी भीहार पुलिस अवरसेवा आयोग ने खुद दी है आयोग की माने तो बिहार पुलिस की विभिन्य पदों के लिए एक से ज्यादा आवेदन किये गये थे और इसी वज़े से वैसे उमीद्वारों के आवेदन को रद कर दिया गया है केंद्रिय मंत्री रामविलास पासवा ने One Nation One राशन कार्ट को लेकर बड़ा एलान किया है जिसके तहत उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस का आयोजन करके यह साफ कर दिया है कि अब समूचे देश में एक ही तरह का राशन कार्ट जारी किया जाएगा इसके आगे उन्होंने यह शाह युक के बाद अब नड़ा युक का दौश शुरू हो गया है लोगसभा चुनाव के बाद ग्रिह मंत्राले के साथ साथ राश्ट्रिय अध्यक्ष की बागड़ोर संभाल रहे हैं अमिशा को अब उनके एक पद से मुक्त कर दिया गया है और अब ये पद भाजपा के वरतमान में प्रदेश अध्यक्ष रहे जेपी नड़ा के कंधो पर डाल दिया गया है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे जेपी नड़ा खाटी बिहारी के हैं उनका जन्म पटना के भेखना पहारी इलाके में हुआ था और यही कारण है कि उनका बिहार से नाता थो कलता पुरवक समापन के बाद मुख्यमंद्री नितिश कुमार ने पर्यावरन संग्रक्षन को लेकर बड़ा बयान दिया है जिसके तहत उन्होंने साफ का है कि पर्यावरन के मुद्धे पर सरकार कभी भी कोई भी समझोता नहीं करेगी हमारी योजना से यकीनन राज्य के लोग पर्यावरन संग्रक्षन को लेकर जाग रुख हुए है और इसी क्रब में आने वाले समय में पर्यावरन को ध्यान में रखते वे आठ करोर पौधार ओपन का लक्ष भी पूरा किया जाएगा जदियो दिल्ली में दो सीटों पर उतारेगे अपने उमिद्वार दिल्ली विधान सबाचुनाव का बिगुल बच्चुका है इसी क्रब में बिहार की राजनेतिक पार्टिया भी दिल्ली में अपनी किसमत आजमाने के लिए पूरी तरीके से तयार बैठी है मही भाजपा के साथ गटपंदन की सरकार बना कर दिल्ली के मैदान में उतरने वाली जदियो को दो सीटे मिली है जिस पर उमिद्वारों की घुशना कर दी गई है ग्यातो जदियो को जो दो सीटे मिली है उसमें बुरारी और संगम विहार की सीट शामिल है इतना ही ने दिल्ली विधान सबाचुनाव की मदे नजर जदियो ने दिल्ली में 20 स्टार प्रचारों को की सूची भी जारी कर दी है दिल्य विधान सबाथ चुनाव में बिहारी दल अपनी किसमत आजमाने के लिए है तैयार दिल्य विधान सबाथ चुनाव आने में भले ही कुछ समय siz है मगर दिल्ली से लेकर बिहार तक इस चुनाव की चर्चाएं चल रही है जहां एक और कॉंग्रेस ने इस बार चुनाब अभियान समीती की बागडोर कीर्थी जहा के हाथ में सौपी है वहीं बिहार की सतारूर पार्टी जदियों ने इसकी कमान संजेग जहा को सौपी है इसके साथ ही हम अगर राश्ट्री जनता दल की बात करें तो राश्ट्री जनता दल ने इस चुनावी कमान को समभालने के लिए राज़स भासांसित मनोज जहा को मैदान में उता रहा है जहां एक और बिहार की राज़त और जैदियों पार्टी अलग अलग राज़े में अपना विस्तार करना चाहती है तो वहीं दूसरी और कॉंग्रेस अपनी खोईवी सत्ता को एक बार फिर से पाना चाहती है इसी क्रम में सभी राज़नातिक गल्चुनाव को ध्यान में रखते वे अपने हिसाब से रणीती बनाने में जोटे हुए है राज़पूतों से समर्थन देख अति प्रसन हुए नितीश पटना के मिलर हाई स्कूल में महराना प्रताप की जैन्ती पर आयुजित कारिक्रम को संबोधित करने के दौरान मुख्यमंत्री नितीशकुमार अतिप्रसन और उत्साहिद दिखे खासकर की राज़पूतों के समर्थन को देखकर मुख्यमंत्री नितीशकुमार फूले नहीं समा रहे थे भारी संख्या में जूटे समर्थकों को देखकर उन्होंने मंच सही पटना में जल्दी महराना प्रताप की प्रतिमा लगाने का एलान किया साथी वहाँ उपसित लोगों से यह भी का कि मैंने भी हल्दी घाटी जाकर वहाँ वीर महराना प्रताप की मिट्टी का तिलक लगाया है पटना पहुचते ही मुख्यमंत्री पर गर्जे तेजस्वी श्रिंखला के सफलता पुरुवक आयोजन से बौक लाए विपक्षी दल बयान बाजी से बाज नहीं आ रहे हैं इसी क्रम में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने पटना लोटते ही मुख्यमंत्री नितीश कुमार के श्रिंखला आयोजन पर तंच कसा है उन्होंने कहा है कि चाचा जी केवल सरकारी खजाने का दुर उप्योग कर रहे हैं इस श्रिंखला से वो केवल अपना चहरा चमकार है ठंड में जबरदस्ती लोगों को इसमें शामिल किये इतना ही नहीं चाचा जी ने तो स्कूली छात्रों को भी जबरदस्ती श्रिंखला का हिसा बनाया है आपकी जानकारी के लिए आपको पताते हैं निता प्रतिपक्ष तेजस्वियादफ अपने सिमांचल के दौरे पर थे जहां से लोटने के बाद उन्होंने मुख्यमंद्र नीतिश कुमार पर ये सारी बयान बाजिया की है फिल्म जुन्ट का पोस्टर लुक हुआ जारी अमिताब बच्चन की अपकमिंग फिल्म जुन्ट का फर्स लुक जारी कर दिया गया है जिसमें अमिताब बच्चन पीर तिकाकर जमीन पर बड़े फुटबॉल को देख रहे हैं अमिताब के इस नए पोस्टर से इस फिल्म का अंदाजा लगाया जा सकता है वैसे खबरों की माने तो यह फिल्म एंजियो चलाने वाले सामाजी कारेकरता विकास बरसे के बारे में है इतना ही नहीं इस फिल्म में अमिताब एक रिटायर्ट स्पोर्ट्स प्रोफेसर का दार निभार है जो की गरीब तबकी के छात्रों को फुटबॉल खेलना सिखाते है या तो इस फिल्म का पोस्टर अमिताब ने खुद अपने सोशल मीडिया हैंडल से शेर किया है तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल क्यों तो आज का सवाल को इस प्रकार है आप अपने पर